हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है study करो यूट्यूब चैनल की एक और इंटरेस्टिंग न्यू इंपॉर्टेंट वीडियो पर। तो फ्रेंड्स, प्री बोर्ड एग्जाम 2021-22 जो चल रही है आप लोगों की, तो क्लास टेंथ जो इंग्लिश का पेपर है 20 जनवरी को, तो उसी पेपर का इस वीडियो में आप लोगों को फुल सोल्यूशन मिलने वाला है। तो आप लोग वीडियो पर बने रहे, वीडियो को ध्यान से देखें, सभी क्वेश्चन के आंसर आप लोग देख लीजिए, क्योंकि सभी एकदम करेक्ट आंसर हैं इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स, और वीडियो को भी आप लोग लाइक कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ये रहा आप लोगों का पेपर, देख सकते हैं प्री बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस बाईस, क्लास टेंथ सब्जेक्ट इंग्लिश। आप लोगों का पूर्ण मैक्सिमम मार्क्स एट्टी है, अस्सी का है, और टाइम तीन घंटे है। ओके, तो ये तो दोस्तों आप लोगों की ओपन बुक पद्धति पर एग्जाम हो रहे हैं, ओपन बुक पैटर्न पर। तो आप लोगों को घर ले आना पेपर को और आंसर, आंसर शीट को, उत्तर पुस्तिका को, और उनमें आंसर लिखने हैं। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, आप लोग कहीं से भी लिख सकते हैं इनके आंसर को, या फिर आप लोगों से इस पेपर के अधिकांश क्वेश्चन बनते भी होंगे, कोई बात नहीं, ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कितने इंटेलिजेंट हैं, कितने आप, कितनी आप लोगों की तैयारियां थी एग्ज़ाम के लिए। ओके, तो मैं आप लोगों को आंसर बताता हूँ। तो जो पहला क्वेश्चन है आप लोगों का इंग्लिश के पेपर में, तो पहला दोस्तों है पैसेज। जी हाँ फ्रेंड्स, एक अनसीन पैसेज दिया हुआ है, आप लोगों को इस पैसेज को पढ़ना है और इसके नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, क्वेश्चन है और उनके आंसर आप लोगों को बताना है, लिखना है आपके आंसर कॉपी में। तो फ्रेंड्स जो आप लोगों का पहला क्वेश्चन है इस पैसेज से संबंधित, ये क्वेश्चन हो गया, the emperor was upset to see the old man because. तो इसका जो आंसर होगा फ्रेंड्स आप लोगों का वो होगा पहला नंबर। जी हाँ friends, it reminded him that he would grow old too. तो जो ए नंबर होगा ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, सही आंसर। इसके बाद जो आप लोगों का दूसरा क्वेश्चन है, the people saw the golden pitcher, तो इसका हो जाएगा in the lake nearby, C number इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो तीसरा प्रश्न है, the emperor's orders were that all the, तो इसका फ्रेंड्स हो जाएगा old man should leave his land. क्या हो जाएगा, old man should leave his land. Okay, option C इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों का जो अगला प्रश्न है चौथा number, what did the people who went to bring the pitcher get, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का ए हैंड फुल ऑफ वाटर। क्या हो जाएगा, a handful of water, option C correct answer हो जाएगा इसका।
तो आप लोग देख लीजिए ऑप्शन सी हुआ है इसका। ओके, इसके बाद आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है the emperor feared feared. Okay, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स गेटिंग ओल्ड, इसका डी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हो गया आप लोगों के जो प्रश्न क्रमांक एक है, क्वेश्चन नंबर वन जो अनसीन पैसेज है उसके आंसर मैंने बता दिया आप लोगों को। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वो भी आप लोगों का अनसीन पैसेज ही है, तो इसके भी आंसर हम लोग देखेंगे। तो आप लोग पहले पैसेज को पढ़ लीजिएगा अच्छी तरह से दो तीन बार, जिससे आप लोगों को पैसेज समझ में आ जाए और जिसके हिसाब से आप लोग नीचे जो प्रश्न है उनके आप लोग आंसर दे सकें। तो जो क्वेश्चन है, पहला जो क्वेश्चन है the main source of animal oil is, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स व्हेल, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, इसके बाद जो आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है vegetable oil is mainly used for, तो इसका हो जाएगा कुकिंग। ओके, इसके बाद तीसरा है the of fish yields nourishing oil. Okay, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का लीवर। ओके, इसके बाद जो आप लोगों का अगला प्रश्न है चौथा नंबर है the thick protective covering of fat on a whale is called, तो इसका इसका हो जाएगा ब्लवर। ओके, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग ध्यान से सभी के आंसर आप लोग देखते चलिए। इसके बाद पांचवें नंबर है the noun form of word protect is, तो प्रोटेक्ट का जो नाउन फॉर्म होगा वो होगा प्रोटेक्शन, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रोटेक्शन। ओके, इसके बाद सेक्शन बी में आप लोगों के राइटिंग सेक्शन में है पैसेज ही है, लेकिन इस पैसेज को आप लोगों को पढ़ना है और इसके नोट्स और समरी बनाना है और एक टेबल टाइटल भी लिखना है। तो आप लोग इस पैसेज को पढ़कर नोट समरी और टाइटल लिख लीजिएगा। मैं इस इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये आप लोग खुद से कर लीजिएगा। यदि आप लोग इसे खुद से करेंगे तो आप लोग का रिवीजन भी होगा नोट समरी के लिए। ओके, तो इसे आप लोग खुद से करिएगा। इसके बाद जो आप लोग का चौथा नंबर क्वेश्चन है, ये भी दोस्तों एक एप्लीकेशन है जो कि वो बहुत ही सरल है, आप लोग पढ़ते आ रहे हैं नाइन्थ क्लास से ही। टीसी के लिए यानी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट के लिए आप लोगों को एक एप्लीकेशन लिखना है अपने प्रिंसिपल को। तो ये आप लोग देख लीजिए, इस क्वेश्चन को अब आप लोगों को आंसर अपने से लिखना है। आप लोगों से ये क्वेश्चन बनता होगा, मुझे पता है। इसके बाद इसी क्वेश्चन के अथवा में जो क्वेश्चन है आप लोगों का कि you are Pramod Mishra write a letter to your friend Amit inviting him to attend the marriage ceremony of your brother. तो ये भी इसका भी इसका भी आंसर आप लोगों को पता होगा। इस लेटर को भी आप लोग तैयार किए होंगे ब्रदर्स मैरिज वाला। तो यदि आप लोग एप्लीकेशन को नहीं लिखना चाहते हैं तो इसके अथवा वाला क्वेश्चन भी आप लोग कर सकते हैं, दोनों सरल हैं, तो आप लोग अपने इंटरेस्ट के हिसाब से कर लीजिएगा जो भी आप लोगों को सही लगे।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, जिसमें आप लोगों को एस्से लिखना है। ओके, पाँच नंबर का एस्से है। तो माई हॉबी है, वंडर्स ऑफ साइंस है, importance of games and sports है and an Indian Indian festival है। तो ये चार टॉपिक हैं। तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स क्या करेंगे, मुझे पता है कि वंडर्स ऑफ साइंस का एस्से लिखेंगे, तो आप लोग सभी वंडर्स ऑफ साइंस का एस्से लिखिएगा, क्योंकि आप, आप में से अधिकांश छात्रों से, स्टूडेंट से वंडर्स ऑफ साइंस का निबंध आता होगा, एस्से आता होगा। ओके, तो पाँच मार्क्स का निबंध है, आप लोग लिख लीजिएगा। इसके बाद इसके अथवा में जो है पैराग्राफ राइटिंग है, डेढ़ सौ वर्ड में आप लोगों को लिखना है, वन फिफ्टी वर्ड्स। तो ये टॉपिक दिए हैं, तो जो लोग ऐसे नहीं, नहीं लिखना चाहते हैं वो इसके अथवा वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों का क्वेश्चन सिक्स जो है ये दोस्तों थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, इसमें आप लोगों को अपने माइंड का इस्तेमाल करके क्वेश्चन के आंसर लिखना है। जैसे on the basis of picture given below describe how we can keep our self fit and healthy. तो ये जो पिक्चर दिख रही है आप लोगों को, इसको देखकर आप लोगों को लिखना है कि हम फिट और हेल्दी कैसे रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस पिक्चर से साफ-साफ दिख रहा है कि इसमें एक्सरसाइज रेगुलरली करने के लिए बोल रहा है, रिलैक्सेशन स्ट्रेस को दूर भगाने के लिए मेडिटेशन करने के लिए बोल रहा है, ईट हेल्दी फूड कह रहा है कि हमें एक हेल्दी फूड खाना चाहिए प्रतिदिन, और ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, हमें पर्याप्त पानी पीना चाहिए जितना रिक्वायर्ड होती है बॉडी को। तो ये इन, इन पॉइंट्स के हिसाब से आप लोग लगभग दस लाइन तो लिखिएगा ही। ओके, अब आप लोग कैसे लिखेंगे मैं आप लोगों को थोड़ा समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं फ्रेंड, आप लोग पहले तो जब आप लिखेंगे तो उसमें दो लाइन कम से कम लिखिएगा लिखिएगा इस टॉपिक पर कि हमें फिट क्यों रहना चाहिए। ओके, तो इंग्लिश में आप लोग लिखेंगे कि हमें फिट क्यों रहना चाहिए, तो उसका आप लोग कारण बताएंगे कि हमें फिट क्यों, क्यों रहना चाहिए, इंग्लिश में आप लोग लिखेंगे। ओके, मैं आप लोगों को हिंदी समझा रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ, आ जाए और आप लोग उसको इंग्लिश में लिखेंगे, इंग्लिश में आप लोगों को लिखना है। ओके, तो आप लोग एक दो लाइन क्या लिखेंगे कि हमें फिट क्यों रहना है, क्यों ज़रूरी है। इसके बाद आप लोग क्या लिखेंगे कि फिट रहने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें की जा सकती हैं। ओके, तो इसके बाद आप लोग अगले जो छः सात लाइनें होंगी उसमें आप लोग इन्हीं चार पॉइंट्स को ध्यान में रखकर लिखेंगे कि हमें प्रतिदिन एक्सरसाइज करनी चाहिए, डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए, यानी कि फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए। ओके, ये बता दिया है। इसके बाद हमें अपने माइंड के रिलैक्स के लिए, स्ट्रेस को दूर भगाने के लिए हमें मेडिटेशन करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए, ये दूसरा हो गया। इसके बाद हमें हेल्दी फूड खाना चाहिए, अधिक से अधिक हेल्दी फूड खाना चाहिए और जंक फूड को अवॉइड करना चाहिए। इसके बाद हमें प्रतिदिन पर्याप्त पानी पीना चाहिए, यानी ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, जितने भी बॉडी को रिक्वायर्ड होती है उतना हमें पानी पीना चाहिए। तो इस तरह से आप लोग कम से कम दस लाइन लिख सकते हैं, जिससे पर्याप्त होगा आप लोगों के मार्क्स के लिए। तो आप लोग इस तरह से लिख लीजिएगा। ओके, इंग्लिश में दस line fit and healthy life के लिए आप लोग लिख लीजिएगा। इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न की तरफ, जो कि है सेक्शन सी है आप लोगों का ग्रामर का। ओके, तो पाँच नंबर का, पाँच नंबर की ग्रामर है ये सेक्शन सी की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, इसमें पहला है he is dash dash hour late. Okay, तो इसका फ्रेंड्स होगा एन, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसका हो जाएगा एन, आप लोग लिखिएगा एन। इसके बाद दूसरा हो जाएगा his uncle died of cancer, of भरा जाएगा इसमें ऑफ। इसके बाद तीसरा है he wanted to an engineer, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स बीकम। ओके, क्या हो जाएगा बीकम। इसके बाद चौथा है we dash wear mask in crowded place, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑट। ओके, इसके बाद पांचवा है he is not going to office dash he is ill, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स because. ओके, इसके बाद सिक्स नंबर है there is not water in the pool, तो इसमें दोस्तों भरा जाएगा एनी। ओके, एनी। तो ये हो जाए, ये हो गया फ्रेंड्स आप लोगों के ग्रामर के आंसर, आप लोग देख लीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का do as directed से। ओके, तो आप लोग देखिए अब, तो क्वेश्चन नंबर एट है जिसमें आप लोगों को कोई पाँच करना है। ओके, इसके बाद पहला इसमें है कि Ravi is very intelligent, he can pass this exam easily, combine the sentences using so that. तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका आंसर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ पहले क्वेश्चन का कि Ravi is so intelligent that he can pass this exam easily. Okay, इसके बाद अगला है children are making toys, change the voice. तो इसका जो वॉइस होगी वो बनेगी फ्रेंड्स कि toys are being made by children. Okay, इसके बाद तीसरा है if you run fast you can catch the bus, rewrite the sentence using unless in place of if. तो इसका फ्रेंड्स हो जाएगा कि unless you run fast you can not catch the bus. Okay, इसके बाद अगला प्रश्न है he did his work well, change into negative. तो इसका हो जाएगा friends he did not do his work well. Okay, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न है they are selling their house, change into present perfect tense. तो इसका हो जाएगा friends they have sold their house. इसके बाद सिक्स नंबर है, सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है Seema is my sister, she is sitting at the last bench, combine the sentences using who.
तो इसका हो जाएगा friends Seema is my sister who is sitting at the last bench. ठीक है, इसके बाद फ्रेंड्स आप लोग का नौवां नंबर जो क्वेश्चन है उसको आप लोग देख देखिए, कोई छः क्वेश्चन करने हैं आप लोगों को। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लोगों की बुक के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है लेसन के, तो आप लोग देखिए ध्यान से इनके आंसर मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। पहला क्वेश्चन है how much money did Lencho want, तो इसका हो जाएगा friends hundred pesos. Okay, option A इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद दूसरा नंबर जो है क्वेश्चन कि what did the cow shake on the poet, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स डस्ट ऑफ स्नो। इसका तीसरा है according to Nelson Mandela what is a country's greatest wealth, तो ये कहलाएगा फ्रेंड्स इसका आंसर इट्स पीपल। ओके, इसके बाद चौथा है which of these names did Anne give to her diary, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स किट्टी। ओके, किट्टी। ठीक है, इसके बाद पांचवा नंबर है in what way Peggy was cruel to Wanda, तो इसका हो जाएगा friends she made fun of her. ठीक है, इसके बाद आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठवां नंबर है, six number, Coorg is famous for, तो इसका हो जाएगा friends coffee. Okay, option C इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद सातवां नंबर जो क्वेश्चन है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ही है, where did Siddhartha vow to stay until his enlightenment came. Okay, तो इसका आप लोगों का जो आंसर होगा वो होगा अंडर पीपल ट्री। ठीक है, अब बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की तरफ। तो आप लोग ये दोस्तों एक एक्सट्रैक्ट है जो कि प्रोज से लिया गया है, पद गद्यांश से, तो इसको आप लोग पढ़ना है और नीचे दिए गए जो क्वेश्चन है विकल्पी वाले प्रश्न उनके आप लोगों को आंसर लिखने हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है इस एक्सट्रैक्ट से संबंधित, प्रोज एक्सट्रैक्ट फ्रॉम प्रोज से संबंधित, तो पहला क्वेश्चन है from which lesson has this text text been taken, मतलब ये जो लाइनें हैं टेक्स्ट है ये किस पार्ट से लिया गया है। तो फ्रेंड्स ये जो आप लोगों का पहला पार्ट है आपकी बुक का ए लेटर टू गॉड, उससे लिया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए लेटर टू गॉड। इसके बाद फ्रेंड्स जो आप लोगों का अगला प्रश्न है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो आप लोगों का अगला प्रश्न है, आप लोग देखिए ध्यान से, where was Lencho's house situated. Okay, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का on the crest of a low hill. ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों का तीसरा नंबर है find out the word from the above passage which is similar to the word closely. तो इसका जो आप लोगों का सिमिलर वर्ड होगा क्लोजली का इस पैसेज में वो होगा इंटीमेटली। ओके, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों का बी नंबर जो प्रश्न है इसमें फ्रेंड्स पूछ रहा है कि read the following extract from the poetry and answer the question given below. अब दोस्तों इसमें एक्सट्रैक्ट दिया गया है पोएम का, तो पोएम की चार लाइनें दी गई हैं, इसको पढ़कर आप लोगों को नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखना है। तो ये पोएम लिखी है, पोएम की लाइनें हैं, तो इस, इससे रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन है, from which poem have these lines been taken. ये जो पोएम है, ये जो पोएम की लाइनें हैं, ये कौन से पोएम से ली गई है? आपकी बुक में जो जितनी पोएम है उनमें से ये कौन सी पोएम की लाइनें हैं, ये बताना है। तो फ्रेंड्स ये जो पोएम की लाइनें हैं ली गई हैं, ये फायर एंड आइस वाली जो पोएम है उससे ली गई हैं। ओके, तो आप लोगों का जो आंसर होगा वो होगा fire and ice, option A इसका सही उत्तर हो जाएगा, फायर एंड आइस। इसके बाद आप लोगों का सेकंड क्वेश्चन है, what is the meaning of perish. तो पेरिस का जो मीनिंग होगा आप लोगों का वो होगा die. Okay, die, D I E die, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों का तीसरे नंबर क्वेश्चन है, write the name of the poet of the above poem. इस जो पोएम लिखी है, ये लाइनें हैं, तो इस पोएम के राइटर कौन है, मतलब राइटर, सॉरी फ्रेंड्स राइटर नहीं, पोएट कौन है। ओके, इस पोएम के पोएट का नाम बताइए। तो इस पोएम के जो पोएट है वो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप लोगों के शुरू होते हैं क्वेश्चन आंसर। आपकी बुक में जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं आपके सही सभी बुक में से, सॉरी फ्रेंड्स आपकी बुक में जितने भी लेसन हैं उनसे ये क्वेश्चन लिए गए हैं। तो ये क्वेश्चन आंसर आप लोगों को लिखना पड़ेगा खुद से, मैं आप लोगों को इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसे आप लोग खुद से कर सकते हैं। जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं इनको आप लोगों को लिखना है। जैसे ग्यारहवें क्वेश्चन में आप लोगों को कोई छः क्वेश्चन करने अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन सात दिए हैं तो सात में से कोई छः ही करने हैं, तो आप लोग कर लीजिएगा। क्वेश्चन सरल है, आप लोगों को मिल जाए मिल भी जाएंगे ढूंढने से, और बहुत से स्टूडेंट से इन क्वेश्चन के आंसर बनते भी होंगे, पहले से ही वो तैयार किए होंगे। इसके बाद जो बारह नंबर क्वेश्चन है उसमें फ्रेंड्स आप लोगों को कोई दो क्वेश्चन करने हैं और तीन दिए हैं, तीन में से कोई दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो तेरह है इसमें फ्रेंड्स आप लोगों को कोई दो आंसर करने हैं, दो क्वेश्चन को दो क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं और इसमें टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। और क्वेश्चन नंबर जो चौदह है इसमें फ्रेंड्स आप लोगों को कोई दो करने हैं और तीन दिए गए हैं, तीन में से कोई दो। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह में दोस्तों एक दूसरे के अथवा में है, तो सेंट्रल आइडिया इसमें आप लोगों को लिखना पड़ेगा a tiger in the zoo का, और इसके अथवा में आप लोगों को mention three things that humans do and animals don't, इस बारे में लिखना है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सोलह है तो इसको भी आप लोग आप लोगों को लिखना है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है तो इसका आंसर भी दोस्तों आप लोगों को थोड़ा विस्तृत लिखना पड़ेगा, पाँच या फिर छः लाइनों में आप लोगों को इस क्वेश्चन को लिखना है। तो क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा और इसके आंसर लिखना पड़ेगा। ओके, आंसर कॉपी में।
तो ये हो गया फ्रेंड्स आप लोग का इंग्लिश का पेपर। बहुत ही सरल पेपर है, कोई कठिन पेपर नहीं है। अधिकांश क्वेश्चन आप लोग इस खुद से भी कर सकते हैं। और यदि आप लोगों से आप लोगों को कोई भी डाउट है तो वीडियो मैंने बता दिया है, सभी क्वेश्चन के आंसर, अधिकांश क्वेश्चन के आंसर मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। तो जब भी आपसे ना माने तो आप लोग वीडियो को देख लीजिएगा। तो thanks for watching this video. तो फ्रेंड्स चलिए मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।